नमस्कार, मैं हूं रेखा पाल और आप देख रहे हैं वाइब्रेंट लाइव न्यूज। महाराष्ट्र के कैबिनेट मंत्री nawab malik मुंबई के jj अस्पताल में पेट दर्द की शिकायत के बाद भर्ती हो गए हैं। nawab malik को अदालत ने फिलहाल 3 मार्च तक प्रवर्तन निदेशालय यानी ED की कस्टडी में भेजा है। उनके ऊपर MoneyLaundering के तहत मुकदमा दर्ज किया गया है। मलिक पर आरोप है कि उन्होंने अंडरवर्ल्ड डॉन DawoodIbrahim की बहन HaseenaParkar से कुर्ला स्थित गोवावाला कंपाउंड में 3 एकड़ जमीन खरीदी थी। उन्होंने यह जमीन मात्र 55 लाख रुपए में खरीदी थी, जिसकी कीमत 300 करोड़ रुपए के आसपास है। मलिक पिछले कुछ महीनों से चर्चा में हैं, जब से उन्होंने एंटी ड्रग्स एजेंसी NCB के मुंबई क्षेत्र में पूर्व निदेशक sameerwankhede के खिलाफ निजी और सेवा से जुड़े आरोप लगाए थे। मलिक के दामाद समीर खान को गत वर्ष मादक पदार्थ के एक मामले में एक NCB ने गिरफ्तार किया था। अंडरवर्ल्ड की गतिविधियों, संपत्ति की अवैध रूप से कथित खरीद फरोख्त और हवाला लेन देन के संबंध में ED ने 15 फरवरी को मुंबई में छापेमारी की थी और एक नया मामला दर्ज किया था, जिसके बाद मलिक को गिरफ्तार किया गया। इस मामले को लेकर राज्य में सियासी घमासान मचा हुआ है। महाविकास अघाड़ी के नेता इस मामले को लेकर बीजेपी पर हमलावर हैं और इसे राजनीति से प्रेरित कार्रवाई बता रहे हैं। फिलहाल खबरों में इतना ही। देश विदेश से जुड़ी तमाम खबरें जानने के लिए देखते रहिए वाइब्रेंट लाइव न्यूज। निर्भय सत्य, जनता की आवाज।